Hello guys, welcome back to my YouTube channel Bioaddicted. दोस्तों, अभी एक वीडियो बनाकर ख़त्म हुई थी, लेकिन अभी एमसीसी की तरफ से 28 तारीख को एक और नया अपडेट आ गया है ऑल इंडिया काउंसलिंग से रिलेटेड। आप देख सकते हो ये 28 जनवरी का अभी अपडेट है। क्या है अपडेट वो आप सभी के लिए बता देता हूँ कि जो नीट 2021 की जो ये काउंसलिंग हो रही है अब 2022 में, इसका जो शेड्यूल है वापस से रीशेड्यूल्ड कर दिया गया है, यानी कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन अब हो रहे हैं। Kind of attention of the candidates के लिए अटेंशन है ये। यहाँ पर कहा गया है It is information to all candidate participating in the UG counseling 2021 round first UG counseling was put on hold due to the hearing held at the Madras High Court में जो ये हेयरिंग हो रही थी इसके कारण ये होल्ड पर रखी गई थी और मद्रास हाई कोर्ट से जो भी ऑर्डर आए हैं उस हिसाब से राउंड फर्स्ट का जो है एक्सटेंशन दोबारा कर दिया गया है। मतलब जो कैंडिडेट्स रह गए हैं वो दोबारा से फ्रेश रजिस्ट्रेशन जो है वो कर सकते हैं। अब इसके लिए देख लेते हैं किस तरह से क्या इन्होंने रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर रखा है, किस तरह से जो है डेट्स रजिस्ट्रेशन के लिए फिक्स की है। वन बाय वन हम देख लेते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर आप सभी के लिए जो चीज़ है, देखिए fresh registration for the round first. Round first के लिए ऑल इंडिया की राउंड फर्स्ट के लिए अब आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। Available from the eight P M of the twenty eight of January. 28 जनवरी मतलब कि आज से ही 8 बजे के बाद आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। कब तक ये कर सकते हो? 12 बजे तक। कब तक? 12 बजे तक। और ये 12 बजे आफ्टरनून वाले, और ये कौन सी तारीख के हैं? 30 जनवरी तक आप ये रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। यानी कि 30 जनवरी तक अगर आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन ऑल इंडिया की काउंसलिंग के लिए करना है तो आप ऑल इंडिया की काउंसलिंग के लिए जो है फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। उसके बाद देखिए सेकंड चीज़ आपको बताई है, payment facility for the round first available रहेगी 8 पी एम के बाद शुरू हो जाएगी अट्ठाईस, अट्ठाईस जनवरी की, अभी जो चल रही है 28 जनवरी ही है, और 3 पी एम तक रहेगी। 30 तारीख के 3 पी एम तक आपको पेमेंट की फैसिलिटी जो है वो अवेलेबल रहेगी। उसके बाद जो आपके लिए चॉइस फिलिंग होगी राउंड फर्स्ट के लिए, choice filling, choice filling for the round first, choice filling आपको 8 पी एम से आज ही शुरू हो जाएगी और 11:55 पी एम तक रहेगी 30 तारीख के। तो ये तो शेड्यूल आ गया चॉइस फिलिंग तक का। अब choice locking facility, choice lock कब किए जाएंगे वो भी आप सभी को बता देते हैं। तो देखिए चॉइस लॉकिंग फैसिलिटी में आप यहाँ पर देख सकते हो, choice locking facility will be available for the 4 P M of 30 तारीख के 4 पी एम से लेकर और ये ग्यारह बज के पचपन पी एम तक रहेगा 30 तारीख में। यानी कि अगर आपने अभी रजिस्ट्रेशन किया उसके बाद आपको अपनी चॉइसेस लॉक करनी है, उसके बीच आप सोच सकते हो 28 से 30 तारीख के बीच आप सोच सकते हो आपको क्या प्रेफरेंस रखती है, और उसके बाद आपको 30 तारीख को अपनी प्रेफरेंस लॉक कर देनी है। प्रेफरेंस लॉक की फैसिलिटी ये 30 तारीख तक रहेगी। ये सारा शेड्यूल एमसीसी की वेबसाइट पर अपडेट हुआ है, इसलिए उन्होंने मेरिट लिस्ट जो है वो वापस ले ली थी। अब देखिए आगे क्या इसमें बताया गया है।
आगे इन्होंने क्या बताया है आप सभी के लिए अपडेट, अभी देखिए यहाँ पर, यहाँ पर बताया है सीट प्रोसेसिंग, सीट प्रोसेसिंग किस कब तारीख तक होगी, 31 तारीख से शुरू हो जाएगी। उसके बाद result declaration of the round first, यानी कि अब एमसीसी के राउंड फर्स्ट का जो डिक्लेरेशन आएगा वो एक तारीख यानी कि एक फरवरी को आना वाला है। एक फरवरी को अब आपको फाइनल अलॉटमेंट लिस्ट दोबारा से मिलेगी और रिपोर्टिंग टाइम वही आपका दो से लेकर सात तारीख तक रहेगा, दो से लेकर सात तारीख तक यानी कि सेवन डेज़ तक रहेगा। और ये सात तारीख की अप टू फाइव पी एम तक ये रिपोर्टिंग टाइम रहने वाला है, यानी कि स्टेट काउंसलिंग के साथ साथ ही अब ऑल इंडिया काउंसलिंग का जो पैरेलल ये शेड्यूल चलने वाला है। तो इसका असर स्टेट काउंसलिंग्स पर भी देखने को मिल सकता है। आप सभी अपनी स्टेट काउंसलिंग के साथ अटैच्ड रहें, वहाँ पर शेड्यूल में बदलाव आ सकता है क्योंकि ऑल इंडिया ने अपने शेड्यूल में बदलाव किया है। अब देखते हैं ये किन किन कैंडिडेट के लिए किया गया है। क्या आपको दोबारा से फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है या फिर आपका पहले का रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन जो है वो चल जाएगा, उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं वीडियो के अगले सेक्शन में। तो देखिए ये किन किन स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल है फैसिलिटी, मैं आप सभी को दोबारा से दिखा देता हूँ। ये इनका सेकंड पीडीएफ जो है यहाँ पर दिया गया है, अपन इस सेकंड पीडीएफ को देख लेते हैं। यहाँ पर इन्होंने दिया है candidate are informed under the regarding above changes. पहले देखिए registration payment facility choice filling made open for the all candidate, मतलब दोबारा से registration facility, payment facilities, choice filling सभी कैंडिडेट के लिए है, मतलब कोई भी कैंडिडेट कर सकता है। However the candidate who had not want to edit their locked preferences, अगर आपको अपनी लॉक्ड प्रेफरेंसेस को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको चेंज नहीं करना है आपका अपना प्रेफरेंस, आपने जो पहले रजिस्ट्रेशन किया है वैसा ही रखना है, तो आपको कोई भी चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो बचे कुछ कैंडिडेट रह गए हैं उनके लिए ये नोटिस है। However the candidate do not do not want to edit their locked preferences do not not do anything, उनको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया और अपने प्रेफरेंस में कोई चेंज नहीं करना है। Their earlier exercise choices will be valid for the seat processing for the right round first, मतलब आपने जो पहले प्रेफरेंसेस लगाई है वो वैलिड रहेंगी आपके राउंड फर्स्ट के लिए आपने जो प्रेफरेंसेस लगाई है। उसके बाद आप थर्ड पॉइंट देखिए, those who want to edit their choice can log in the account and give the give the consent for the undertaking choice and fill their choices again and modify them. अगर कोई चाहता है जिसने पहले रजिस्ट्रेशन किया है अपनी चॉइसेस में चेंज करना चाहता है, तो आप अपने अकाउंट में जाकर लॉगिन कर सकते हो। वहाँ पर लॉगिन करके आप उसको दोबारा से मॉडिफाई कर सकते हो, अपनी प्रेफरेंसेस जो लॉक्ड प्रेफरेंसेस है उनको चेंज कर सकते हो, दोबारा से आप अपनी प्रेफरेंसेस जो है वो लगा सकते हो।
उसके बाद देखिए, candidate who want to do the fresh registration can do as per the schedule exercise for the round first counselling. अगर आपको ये लगता है आपको दोबारा से फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है तो आप दोबारा से फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हो राउंड फर्स्ट के लिए। वहाँ पर आपको रीसेट की फैसिलिटी आएगी, जैसे ही आप रीसेट करोगे आपका पूरा शेड्यूल दोबारा से वो रीसेट हो जाएगा, फिर आप शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो है इसको फॉर्म को भर सकते हो। पांचवा पॉइंट इन्होंने क्या किया है, reset facility will be provided to the candidate for the round first up to the ten A M of thirty thirty, मतलब तीस तारीख तक, तीस जनवरी की दस बजे तक आपको ये रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, रीसेट का ऑप्शन प्रोवाइड रहेगा। उसके बाद तो आपको प्रेफरेंसेस लॉक कर देनी है अपनी, उसके बाद राउंड फर्स्ट का रिजल्ट ये डिक्लेयर कर देंगे। तो ये बहुत बड़ा अपडेट जो है एमसीसी के लिए आया है और ये सारा कुछ हुआ है मद्रास हाई कोर्ट के डिसीजन से। तो हाई कोर्ट के एक डिसीजन ने पूरी काउंसलिंग के शेड्यूल को बिगाड़ दिया है और अब आपका दोबारा से अलॉटमेंट लिस्ट आएगी राउंड फर्स्ट के लिए। क्या इसमें कोई ज़्यादा बदलाव आएगा या फिर इसमें कट ऑफ बढ़ेगी या घटेगी? देखिए, कट ऑफ पर मेरे हिसाब से कोई भी ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला है, कोई भी ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जो पढ़ा लिखा बच्चा होगा, जिसके मार्क्स अच्छे होगा, वो पहले ही रजिस्ट्रेशन कर चुका होगा। इतना बेवकूफ़ कोई नहीं है कि कोई अभी तक भी बैठा रहेगा रजिस्ट्रेशन करने के लिए। हाँ, बीएससी नर्सिंग के कॉलेजेस वगैरह में थोड़ा बदलाव आ सकता है, वहाँ के कॉलेजेस में की कट ऑफ में बदलाव आ सकता है, क्योंकि अब वो कैंडिडेट जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया था वो भी रजिस्ट्रेशन करेंगे दोबारा। तो ये सारा आप सभी के लिए जो है अपडेट था एमसीसी की तरफ से। एमसीसी की वेबसाइट पर ये अपडेट आ चुका है। तो अभी मेरे हिसाब से वहाँ पे रजिस्ट्रेशन खुल चुका होगा, तो आप वहाँ पे जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हो अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है। बाकी शेड्यूल मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, ये यहाँ पर शेड्यूल है और इसमें इन्होंने बताया हुआ भी है क्लियर कट कि किसके कारण है। यहाँ पर रीज़न इन्होंने दिया है, अटेंशन जो हमें दी कहा गया है यहाँ पे देने को। उसके बाद ये सारा शेड्यूल यहाँ पर है। मैंने आप सभी के लिए ये वीडियो बना दी है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ जिन्होंने नीट की काउंसलिंग भरी है या अब भरना चाहते हैं फर्स्ट राउंड के लिए ऑल इंडिया का। तो आप सभी के लिए एक मौका एमसीसी ने दोबारा दे दिया है और एमसीसी ने तो क्या दिया ये समझिए कि मद्रास हाई कोर्ट ने दे दिया है। तो आप सभी दोबारा से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो या अपने प्रेफरेंस को दोबारा से रिसेट कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तब तक के लिए मैं आप सभी का दोस्त रवि आप सभी से लेता हूँ अलविदा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।